नमस्कार, ScientificHealth में आपका स्वागत है। आज की वीडियो है कोरोना वायरस पर, तो शुरू करते हैं। कोरोना वायरस covid 19 के नाम से दो साल पहले हम सबकी ज़िंदगी में आया। कुछ समय बाद उसका नया वेरिएंट डेल्टा आया, जिसने अच्छी खासी तबाही मचाई। उसी समय देश विदेश के लोगों ने इसके लिए वैक्सीन निकाली और बड़े पैमाने पर लोगों को लगाई गई। कह सकते हैं लगभग सभी को लगाई गई और माना गया कि अब सब कुछ ठीक है। लेकिन आज हम उसी स्थिति में हैं जहां पहले थे। अब कोरोना का एक और वेरिएंट आ गया जिसका नाम है ओमिक्रॉन। इसकी वजह से फिर वही लॉकडाउन की स्थिति, और कहा जा रहा है कि जल्दी ही एक और वैक्सीन लाई जाएगी क्योंकि पहली वाली इस वेरिएंट पे काम नहीं कर रही है। अब तो ओमिक्रॉन का भी अगला वेरिएंट आ गया है जिसका नाम डेल्मिक्रॉन है। तो आखिर यह सिलसिला कहाँ तक चलेगा, खुद आप सोचिए। मैं इस पे कुछ नहीं कहना चाहता क्योंकि मैं ये जानता हूँ यह कोरोना चाहे कुछ भी हो, हमारी immunity के सामने कुछ भी नहीं है। हमारा immune system हजारों सालों से इन जैसे ना जाने कितने वायरस और बैक्टीरिया से लड़ता आया है। बस ज़रूरत है इस immune system को सहयोग करने की। तो उसे हम कैसे सहयोग करें कि वे मैक्सिमम पावरफुल रहे, इस कोरोना के ही नहीं, दुनिया के किसी भी वायरस और बैक्टीरिया के खिलाफ। तो चलें इस विषय में जान लेते हैं। दो साल के अंतराल में देखा गया कि जो भी मजदूर और लेबर टाइप के लोग थे उनमें से किसी की भी डेथ नहीं हुई। यहाँ तक कि हॉस्पिटल्स में डॉक्टर और नर्सों की तो मौतें हुई, पर स्वीपर आदि जो लेबर थे, जो अस्पताल का कचरा उठाते थे, उन लोगों की कोई मौत रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि हुई ही नहीं। यहाँ तक कि कोई भिखारी भी नहीं मरा। क्यों? क्योंकि वो लोग धूप में काम करते थे, इस वजह से vitamin d उनके शरीर में भरपूर मात्रा में थी। खैर, अब बात करते हैं अपनी। कोरोना या किसी भी वायरस से लड़ने के लिए हमें vitamin c और vitamin d की आवश्यकता है। इसके लिए आधा घंटा की प्रतिदिन धूप लेना और vitamin c के लिए एक अमरूद या दो संतरे या दो मौसमी खाना, बस इतना ही। मौसमी तो साल के बारह महीने मिलती है, या आप किसी भी सिट्रस फ्रूट को ले सकते हैं। अगर हम रोज़ इतना करें तो किसी भी वायरस का कोई ख़तरा नहीं होगा। और अगर immunity को बूस्ट करना है तो सात प्रकार की पत्तियां हैं जिनका डिकॉक्शन यानी कषाय बनाकर ले सकते हैं। इसके लिए किसी भी एक प्रकार की पत्ती को तीन दिन लगातार सुबह शाम खाली पेट डिकॉक्शन बनाकर लेना चाहिए।
फिर अगले तीन दिन किसी दूसरी, फिर अगले तीन दिन किसी तीसरी, इस तरह से सातों पत्तियों को 21 दिन के कोर्स में immune system काफ़ी बूस्ट हो जाता है। ये पत्तियां हैं दूब घास, तुलसी, गिलोय, बेलपत्र, करंज, नीम और पीपल। इनका डिकॉक्शन यानी कषाय 21 दिन में ही हमारी immunity को इतना बूस्ट कर देगा कि कोई भी वायरस या बैक्टीरिया हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। परंतु उसके बाद भी इसका सेवन करते रहना चाहिए हमेशा। अब डिकॉक्शन बनाने की विधि जान लेते हैं। छोटी पत्तियों का डिकॉक्शन बनाना हो तो आधी मुट्ठी पत्तियां लें, जैसे तुलसी की पत्ती छोटी होती है तो वे आधी मुट्ठी में यानी तकरीबन 12-15 पत्तियां। 200 मिलीलीटर पानी को बर्तन में बॉईल करें। जब पानी उबलने लगे तो पत्तियों को धोकर उबलते पानी में डाल दें। ध्यान रहे इन पत्तियों को कुचलना यानी क्रश नहीं करना है। 4 से 5 मिनट उबलने दें, फिर स्टोव बंद कर दें और उसे ढककर 5-7 मिनट के लिए वैसे ही छोड़ दें, फिर छानकर खाली पेट पी लें। परंतु अगर पत्तियां बड़ी हैं जैसे पीपल या करंज की, तो 3 से 4 पत्ती काफ़ी हैं। उसे हाथों से तोड़ दी के छोटे टुकड़ों में कर दीजिए और उबलते पानी में डाल दीजिए। कषाय बना लीजिए, पी लीजिए, बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।